Welcome to SSC Made Easy. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देनी है आप सभी को। कुछ भी बोलने से पहले मैं आपको एक नोटिस दिखाता हूँ। ये नोटिस देखिए, यहाँ पर लिखा है postponement of the recruitment test for the post of junior assistant with reference to notice of event number dated 12 December 2021, the applicants for the post of junior assistant are hereby informed that the recruitment process notified vide the aforesaid notice has been postponed in view of prevailing situation of spread of COVID-19. COVID-19 के कारण एग्जामिनेशन को postpone कर दिया गया है, जो 15 जनवरी को कंडक्ट कराने वाली, कराई जाने वाली थी। ये एग्जामिनेशन थी जूनियर असिस्टेंट की एग्जामिनेशन, जो धनबाद के आईआईटी धनबाद की एग्जामिनेशन थी। इसके अलावा जे डबल ए आई बी की जो एग्जामिनेशन होती है उसको भी postpone कर दिया गया है। अब बात की जा रही है कि जो IBPS clerk और पीओ की एग्जामिनेशन कंडक्ट किए जाने वाले हैं उसको भी शायद postpone कर दिया जाए, क्योंकि आपको याद होगा जब कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव आई थी उस समय भी सारी जितनी भी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज हैं जो गवर्नमेंट एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराती हैं, उन्होंने एक साथ एग्जामिनेशन को postpone नहीं किया था, बल्कि धीरे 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 एक के बाद एक के बाद नोटिस आते गए और सारी एग्जामिनेशन postpone होती गई। देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। आप सभी को पता है कि देश में जितने भी, माना कि कोरोना फैल रहा है उसमें कोई डाउट नहीं है, हमको <coughs> सावधानी रखनी है, लेकिन जिस देश में अगर आप देख ही रहे होंगे कि जितने भी स्टेट आप जहां भी रह रहे हो, जिस स्टेट में रह रहे हो, जिस सिटी में रह रहे हो, जितने काम हो रहे हैं सुबह से लेकर शाम तक सारे काम नॉर्मल तरीके से किए जा रहे हैं सभी के द्वारा। लेकिन जब बात आती है एग्जामिनेशन postpone करने कर, जब थोड़ा भी केसेस बढ़ते तो सब सरकार सबसे पहले एग्जामिनेशन को ही postpone करती है। देखिए एग्जामिनेशन postpone करने से भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब ये लोग एग्जामिनेशन को postpone करते हैं तो ये भूल जाते हैं कि इन्हें एग्जामिनेशन को फिर से कराना भी है। जब एसएससी की एग्जामिनेशन postpone हुई तो लगभग आठ महीने का गैप पड़ा, आरआरबी की एग्जामिनेशन postpone हुई एक साल का गैप पड़ गया, तो इस बीच में ये रिक्रूटमेंट प्रोसेस को कितना लंबा खींचेंगे। इसके अलावा नई वैकेंसी नहीं आ रही है और लोगों की एज चली जा रही है, एज लिमिट भी तो नहीं बढ़ा रहे हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम है यूपी में और पंजाब में और गोवा में, जहाँ पर इलेक्शन है वहाँ पर खुले आम इन नेताओं के द्वारा जो लोग ये डिसीजन लेते हैं कि एग्जामिनेशन postpone करना है, जो आईएएस ऑफिसर, जो नेता लोग ये डिसीजन लेते हैं कि एग्जामिनेशन को postpone करना है, यही ऑफिसर्स और यही नेताओं के द्वारा इतनी बड़ी बड़ी रैलियाँ चलाई जा रही हैं जहाँ पर लोग लाखों की तादाद में भीड़ इकट्ठी हो रही है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर हम अपनी आवाज़ नहीं उठाएंगे तो इस तरह ये दिन प्रतिदिन एग्जामिनेशन को postpone करते हुए हमारा साल दर साल बर्बाद करेंगे। एज लिमिट, एज जो लास्ट स्टेज पर उनको भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा, और अगर आपकी एज कम भी है तो आपको भी उतना नुकसान हो रहा है। इस बात को आप ज़रूर समझिए। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।